क्लास बारह बायोलॉजी अर्थात जीव विज्ञान की पूरी किताब से very very most important question लेकर के आए हैं और इसी वीडियो में 36 नंबर पक्के कीजिए। 36 नंबर का इस वीडियो से फंसेगा केवल इसी वीडियो में। जो चौथा क्वेश्चन आता है, पांचवा क्वेश्चन आता है, छठा क्वेश्चन आता है, यानी चार पांच छह नंबर का जो क्वेश्चन होता है पेपर में, इसमें चार चार क्वेश्चन होते हैं, सभी में चार चार क्वेश्चन होते हैं और तीन तीन नंबर के होते हैं। चार चार क्वेश्चन, चार चार खंड होते हैं, तीन तीन नंबर के होते हैं। तो इस तरह से बार तीन छत्तीस नंबर पूरा आपका पक्का हो जाएगा। यानी कि कहने का मतलब यह है कि जितने भी लघु उत्तरीय प्रश्न आते हैं, सभी लघु उत्तरीय प्रश्नों को मैंने इसमें समझाया हुआ है, बहुत ही आसान तरीके से बताया है, आसान शब्दों में बताया है। तो आप पूरा वीडियो देखिएगा लास्ट तक और गारंटी के साथ इसी में से सब कुछ फंस जाएगा, कुछ भी अलग से नहीं आएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, पहले नंबर पर मैंने लिया है असंग जनन। तो कभी-कभी पादप के जीवन चक्र में लैंगिक जनन या युग्मक संलयन या अर्धसूत्री विभाजन की अनुपस्थिति में ही नए पादप का निर्माण हो जाता है। यह क्रिया असंग जनन कहलाती है। कहने का मतलब यह है कि जब युग्मकों का संलयन भी ना हो, ये जो युग्मक हैं आपस में मिले भी ना, युग्मकों का संलयन भी ना हो, निषेचन भी ना हो और अर्धसूत्री विभाजन भी ना हो, फिर भी नया जीव बन जाए तो उसे ही असंग जनन कहा जाता है। यानी युग्मक संलयन ना हो, अर्धसूत्री विभाजन भी ना हो और नया जीव बन जाए तो उसे ही असंग जनन कहा जाता है। समझ में आ गया? युग्मक संलयन ना हो और अर्धसूत्री विभाजन ना हो, ये याद रखेंगे असंग जनन में। युग्मक संलयन नहीं होगा, अर्धसूत्री विभाजन नहीं होगा तो उसे ही असंग जनन कहेंगे। नहीं होने पर भी नया पादप बन जाता है तो उसे ही क्या कहा जाता है? असंग जनन कहा जाता है। और इसकी खोज विंकलर ने की थी। असंग जनन की खोज किसने की? विंकलर ने की थी। और मुख्यतः दो प्रकार का होता है। पहला है कायिक असंग जनन। इस प्रकार के जनन में किसी कलिका से, जो कि तना या पत्ती से उत्पन्न होती है, उससे नए पादप का निर्माण होता है। इस क्रिया में बीज का निर्माण नहीं होता है। जैसे आपने देखा होगा गन्ना है, गन्ना काट कर लोग बो देते हैं। अब इसमें ना तो युग्मकों का संलयन हुआ और ना ही अर्धसूत्री विभाजन हुआ, फिर भी नया पौधा बन जाता है गन्ना में। तो इस तरह से ये असंग जनन हुआ। और कैसा असंग जनन? तो कायिक असंग जनन हुआ। और फिर जैसे आलू है, आलू को देखा होगा आप लोगों ने, काट कर बो दिया जाता है और फिर नया पादप जन्म ले लेता है, नया पौधा उत्पन्न हो जाता है। तो ये क्या है? असंग जनन हो गया। कैसा? तो कायिक। फिर दूसरा है अनिषेक बीजता। तो इस प्रकार के प्रजनन में लैंगिक जनन की अनुपस्थिति में बीज का निर्माण होता है। यानी जो अनिषेक बीजता है, इसमें क्या होता है कि लैंगिक जनन की अनुपस्थिति में, यानी लैंगिक जनन नहीं होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता है, फिर भी बीज बन जाता है, परंतु बीज के बनने में युग्मक संलयन और अर्धसूत्री विभाजन की प्रक्रिया नहीं होती है। इसलिए कहा गया कि लैंगिक अनुपस्थित लैंगिक जनन की अनुपस्थिति में, क्योंकि युग्मक संलयन नहीं होगा तो लैंगिक जनन नहीं होगा और अर्धसूत्री विभाजन भी नहीं होता है। और ये कितने प्रकार की, कई प्रकार की होती है, तो ज्यादा प्रकार लिखने की आवश्यकता नहीं क्योंकि इतना बड़ा लिख देंगे काम हो जाएगा। फिर अगला है अनिषेक फलन। तो देखिए अनिषेक फलन शब्द नैल ने दिया था। किसने दिया? तो नैल ने दिया था। समानता यानी सामान्य रूप से क्या होता है कि निषेचन के बाद अंडाशय से फल बनता है। अगर साधारण तौर पर देखा जाए तो जब निषेचन हो जाता है इसके बाद अंडाशय से फल बनता है, लेकिन प्रकृति में कभी-कभी बिना निषेचन के अंडाशय से फल बन जाता है, निषेचन भी नहीं होता है फिर भी अंडाशय से फल बन जाता है, इसे ही अनिषेक फलन कहा जाता है। अनिषेक फलन यानी कि बिना निषेचन के ही फल का निर्माण हो जाए। इसकी परिभाषा क्या होगी और सरल कर दें अगर, तो बिना निषेचन के ही जब फल का निर्माण हो जाता है तो उसे ही अनिषेक फलन कहा जाता है। समझ में आ रहा है? इसलिए कहा गया कि सामान्य रूप से अगर देखा जाए तो अंडाशय से फल बनता है, निषेचन होता है और इसके बाद अंडाशय से फल बनता है। लेकिन प्रकृति में कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है कि निषेचन भी नहीं होता है और अंडाशय से फल विकसित हो जाता है। इसी क्रिया को अनिषेक फलन कहा जाता है और इस प्रकार के फल अनिषेक फलनी फल कहलाते हैं। फल क्या कहलाते हैं? अनिषेक फलनी फल कहलाते हैं। अनिषेक फलनी फल कहा जाता है। जैसे केला है, पपीता है, संतरा है, नाशपाती है, अनानास है आदि में ऐसा होता है। अनिषेक फलों में बीजांड बीज में परिवर्धित नहीं होता है। जो अनिषेक फल होता है इसमें बीजांड बीज में नहीं बदलता है। कहने का मतलब यह है कि फल बीज रहित होते हैं, यानी अनिषेक फलनी फलों में बीज नहीं पाए जाते हैं। और अनिषेक फलन को आर्थिक लाभ के लिए बीज रहित फलों की प्राप्ति के लिए कुछ हार्मोन्स जैसे एन ए ए के छिड़काव से प्रेरित किया जाता है और इसमें पादपों में परागण एवं निषेचन के बिना ही फल का निर्माण हो जाता है। परागण भी नहीं हुआ, निषेचन भी नहीं हुआ, फल बन जाता है। देखिए अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है बहुभ्रूणता। तो कभी-कभी एक ही बीज में एक से अधिक भ्रूण विकसित हो जाते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि एक ही बीज है और उसमें एक से अधिक भ्रूण विकसित हो जाते हैं, इसे ही बहुभ्रूणता कहते हैं। यानी जब बीज में एक से अधिक भ्रूण बन जाते हैं या बीज में एक से अधिक भ्रूणों के बनने की क्रिया ही बहुभ्रूणता कहलाती है। और बहुभ्रूणता की खोज सबसे पहले 1719 में ल्यूवेनहॉक ने संतरों में की थी। जो संतरा था इसमें की थी। बहुभ्रूणता की खोज किसने की पूछा जाए तो सन 1719 में एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक ने संतरे में की थी। यह जिम्नोस्पर्म पौधों की विशेषता होती है। किसकी विशेषता है? जो जिम्नोस्पर्म प्लांट होते हैं, जो अनावृत बीजी पौधे होते हैं, उनकी विशेषता होती है। बहुभ्रूणता में युग्मनज दो या दो से अधिक भागों में बढ़ जाता है। जो बहुभ्रूणता होती है, पॉलीएम्ब्रियोनी होती है, इसमें जो युग्मनज होता है, जो जायगोट होता है, दो या दो से अधिक भागों में बट जाता है।
और प्रत्येक भाग से भ्रूण बनता है, हर एक भाग से भ्रूण बन जाता है। जैसे क्रोटोलेरिया में होता है, निम्फिया में होता है, ये उदाहरण है बहुभ्रूणता के। कुछ पादपों में युग्मनज कई खंडों में विभाजित हो जाता है। कुछ ऐसे भी पादप होते हैं जिसमें युग्मनज या जायगोट कई खंडों में बढ़ जाता है और प्रत्येक खंड से एक भ्रूण का विकास होता है। इसे विदलन बहुभ्रूणता कहते हैं। विदलन और बहुभ्रूणता कई प्रकार की होती है, सरल, मिश्रित, विदलन, अपस्थानिक आदि। तो आप बताना चाहें तो बता सकते हैं कोई एक के बारे में, वरना यहां तक लिख देंगे और हो जाएगा काम। फिर अगला है अपरा या प्लेसेंटा। अपरा को आंवल भी कहते हैं, प्लेसेंटा अंग्रेजी का वर्ड है। तो अपरा का विकास भ्रूणीय कोरियन तथा गर्भाशय भित्ति दोनों से होता है। जो अपरा है इसका विकास कहाँ से होता है? भ्रूणीय कोरियन और गर्भाशय की भित्ति दोनों से ही होता है। भ्रूणीय कोरियन से रसांकुर निकले रहते हैं और रुधिर वाहिनियों का विकास हो जाता है और एक अत्यधिक संवाहनी अंग का निर्माण होता है। यानी अपरा वास्तव में है क्या? जो भ्रूण होता है, भ्रूण के ये जो विलाई होते हैं ये गर्भाशय के विलाई से आपस में जुड़ जाते हैं। भ्रूण के विलाई गर्भाशय की विलाई से आपस में ऐसे करके जुड़ जाते हैं। तो इसे ही या इसी जोड़ को या इसी संबंध को अपरा या प्लेसेंटा कहा जाता है। और अगर इसके कार्यों की बात की जाए तो अपरा विकसित होते भ्रूण को पोषण तथा ऑक्सीजन प्रदान करती है। जो अपरा है विकसित हो रहे भ्रूण को पोषण देती है, ऑक्सीजन देती है और अपरा उत्सर्जन में भी सहायता करती है। जो कुछ उसमें अपशिष्ट पदार्थ निकलते हैं उनका उत्सर्जन भी करवाती है। इसी के द्वारा उत्सर्जी पदार्थ भ्रूण के रुधिर से विसरण द्वारा माता के रुधिर में चले जाते हैं, यानी भ्रूण के रुधिर से विसरित हो जाते हैं। कहाँ? तो माता के रुधिर में। और फिर अपरा चयनात्मक अवरोधक की भांति भी कार्य करती है। अपरा से स्रावित हार्मोन्स गर्भावस्था को बनाए रखने तथा शिशु जन्म में सहायता करते हैं। यानी इससे जो हार्मोन स्रावित होते हैं वो गर्भावस्था को बनाए रखने और शिशु जन्म में भी हेल्प करते हैं। फिर चेचक, खसरा, डिप्थीरिया आदि के जो एंटीबॉडीज होती है ये अपरा के माध्यम से ही भ्रूण तक पहुंचाई जाती है। यानी माँ को लगा दिया जाता है, फिर वो अपरा के माध्यम से भ्रूण तक पहुंच जाती है, जिससे इन रोगों से भ्रूण की सुरक्षा भी हो जाती है। यानी अपरा के द्वारा प्रतिरक्षा तंत्र भी स्थापित हो जाता है। अगले टॉपिक पर आते हैं। फिर अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है उल्ब वेधन, जिसे एमनियोसेंटेसिस भी कहा जाता है। आपको बता दें कि यह जन्म के पूर्व जन्मजात या फिर अनुवांशिक रोग के निदान की तकनीक है। जन्मजात कहो चाहे अनुवांशिक कहो, जन्मजात रोग या अनुवांशिक रोग जो होते हैं इनका निदान किया जाता है उल्ब वेधन से या एमनियोसेंटेसिस से।
जिसका उपयोग गर्भावस्था में भ्रूण की गुणसूत्री असामान्यताओं तथा उपापचयी अव्यवस्थाओं की जानकारी के लिए किया जाता है। यानी इसका उपयोग क्यों करते हैं? ताकि जो भ्रूण है उसके गुणसूत्र में कौन-कौन सी असामान्यताएं आ गई हैं, कौन-कौन से विकार आ गए हैं, उनका अध्ययन किया जाए, उनकी जानकारी प्राप्त की जाए। भ्रूण गर्भाशय के एमनियोटिक द्रव में तैरता रहता है। जैसे ये भ्रूण है यहाँ पर, तो ये गर्भाशय के जो एमनियोटिक द्रव होता है, चारों ओर इसके गर्भाशय का एमनियोटिक द्रव भरा रहता है, उसे में भ्रूण तैरता रहता है। इंजेक्शन की सहायता से इस एमनियोटिक द्रव का नमूना लेकर इसमें उपस्थित कोशिकाओं का संवर्धन करके गुणसूत्र की असामान्यताओं का निरीक्षण किया जाता है। क्या किया जाता है कि इंजेक्शन की सहायता से इस द्रव को निकाल लेते हैं और फिर उसमें गुणसूत्र के द्वारा जो असामान्यताएं आई हैं गुणसूत्रों में, किसी भी जीन में या गुणसूत्र में, तो उनका निरीक्षण करते हैं ताकि घातक रोग और गंभीर उपापचयी अव्यवस्थाओं से ग्रसित भ्रूण को नष्ट किया जा सके। अगर उसको कोई घातक रोग है तो भ्रूण को नष्ट कर देंगे, या गंभीर उपापचयी अव्यवस्था है तो इस भ्रूण को नष्ट कर दिया जाता है। और परंतु आजकल इस तकनीक का दुरुपयोग कन्या भ्रूण हत्या के लिए किया जाता है। अब क्या करने लगे हैं लोग कि कन्या भ्रूण, क्योंकि लिंग का पता चल जाता है इसी के माध्यम से, इसलिए लोग अगर कन्या हुई तो उसकी हत्या करवा देते हैं। तो आजकल इसका दुरुपयोग होने लगा है जो कि गैर कानूनी है। तो इसीलिए कहा गया कि भारत सरकार ने लिंग परीक्षण को गैर कानूनी घोषित कर दिया और इसको बंद करवा दिया है। चलिए अगले टॉपिक पर आते हैं। देखिए अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है चिकित्सीय सगर्भता समापन। तो चिकित्सीय सगर्भता समापन द्वारा स्त्री के गर्भ धारण करने के बाद तीन महीने से पहले के भ्रूण को गिरा दिया जाता है। क्या इसमें होता है? ये वास्तव में परिवार नियोजन की विधि के अंतर्गत आता है कि चिकित्सीय सगर्भता समापन का मतलब ये हुआ कि चिकित्सक के माध्यम से, किसी योग्य डॉक्टर के माध्यम से स्त्री के गर्भ धारण करने के बाद, जब उस गर्भ धारण कर लेते उसके बाद तीन महीने से पहले, गर्भ धारण करने के बाद तीन महीने से पहले भ्रूण को गिरा दिया जाता है। यह कार्य केवल योग्य चिकित्सक द्वारा ही कराना चाहिए। यह कार्य भ्रूणीय अनियमितताओं को ध्यान में रखते हुए किया जाता है। जो भ्रूण में अनियमितताएं आ गई हैं, जो उसमें विकार आ गए हैं, उसको ध्यान में रखते हुए किया जाता है। इस प्रक्रिया में बलात्कार और असुरक्षित यौन संबंध, असुरक्षित यौन संबंध से उत्पन्न अनचाहा गर्भ, शिशु में जन्मजात रोग आदि दशाओं में गर्भ समापन कराना होता है। कहने का मतलब यह है चिकित्सीय सगर्भता समापन किस किस के लिए होता है? जिनका बलात्कार हुआ है और बच्चा हो गया है, असुरक्षित यौन संबंध से बच्चा हो गया है, जो अनचाहा गर्भ है, कुल मिलाकर कहा जाए अनचाहा गर्भ है, तो शिशु में जन्मजात अगर कोई रोग है तब भी अनचाहा गर्भ है तो, या फिर शिशु में कोई जन्मजात रोग है तो, इन दशाओं में गर्भ का समापन किया जाता है। इसे ही चिकित्सीय सगर्भता समापन कहा जाता है। और इस प्रक्रिया को सन 1971 में कानूनी स्वीकृति प्रदान की गई थी। इसको कानूनी स्वीकृति कब मिली? तो 1971 में प्रदान की गई थी। यह प्रक्रिया गर्भ की प्रथम तिमाही अथवा 12 सप्ताह तक ही सुरक्षित होती है। गर्भ की जो प्रथम तिमाही होती है अथवा 12 सप्ताह तक ही सुरक्षित रहती है, इसके बाद असुरक्षित हो जाती है। कहने का मतलब यह है, विकसित होते हुए भ्रूण में उल्ब वेधन जांच उपरांत गुणसूत्रीय अपसामान्यताओं की पुष्टि की जाती है और इसके बाद में कुशल स्त्री रोग विशेषज्ञ की देखरेख में दवाइयों के उपयोग द्वारा गर्भ समापन की प्रक्रिया को अपनाया जाता है। इतना लिख देंगे, फिर अगले टॉपिक पर आते हैं। अगला टॉपिक है परिवार नियोजन। परिवार नियोजन के अंतर्गत अपनाई गई विधियां जो शुक्राणुओं और अंडाणुओं के मिलने में बाधा उत्पन्न करके निषेचन की क्रिया को नहीं होने देती हैं। परिवार नियोजन के अंतर्गत कहा गया है अपनाई गई विधियां, जो भी विधियां अपनाई जाती हैं वो शुक्राणुओं और अंडाणुओं को मिलने में बाधा उत्पन्न करती हैं, यानी शुक्राणु और अंडाणु को आपस में मिलने नहीं देती हैं। और जब शुक्राणु अंडाणु आपस में नहीं मिलेंगे तो निषेचन की क्रिया नहीं होगी। गर्भ निरोधन कहलाते हैं। इसे ही क्या कहा जाता है? गर्भ निरोधन कहा जाता है। गर्भ निरोधन के लिए विभिन्न युक्तियों का प्रयोग किया जाता है जिन्हें गर्भ निरोधक कहते हैं। यानी गर्भ का निरोधन हो जाए, गर्भ ना ठहरे, गर्भ ना बने, तो इसके लिए विभिन्न युक्तियों का प्रयोग किया जाता है, तो उसे ही गर्भ निरोधक कहा जाता है। सन उन्नीस सौ इक्यावन में प्रारंभ किया गया परिवार नियोजन कार्यक्रम जनसंख्या वृद्धि के नियंत्रण हेतु सरलतम एवं सर्वोत्तम उपाय है। जो सन उन्नीस सौ इक्यावन में परिवार नियोजन कार्यक्रम प्रारंभ किया गया था ताकि जनसंख्या वृद्धि को कंट्रोल किया जाए, नियंत्रित किया जाए, तो ये सरलतम और सर्वोत्तम उपाय है। इसके अंतर्गत विभिन्न गर्भ निरोधकों के प्रयोग को, प्रयोग को प्रेरित किया जाता है। हार्मोनल गर्भ निरोधक विधियों में हार्मोन के प्रयोग द्वारा गर्भधारण की संभावना को कम किया जाता है। और जो हार्मोनल गर्भ निरोधक होते हैं, इन विधियों के माध्यम से भी हार्मोन का प्रयोग करके गर्भधारण की संभावना को कम कर दिया जाता है। हार्मोनल गर्भ निरोधक के अंतर्गत जैसे हार्मोन मोचक आईयूडी है, कॉपर टी है, गर्भ निरोधक गोलियां हैं आदि में आदि का उपयोग करके परिवार को नियोजित किया जाता है। इतना लिख देंगे। अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है परख नली शिशु या फिर टेस्ट ट्यूब बेबी या फिर आईवीएफ, ये तीनों एक ही नाम है। तो परख नली शिशु अंतःपात्रीय निषेचन कहा जाता है। परख नली शिशु या आईवीएफ को in vitro fertilization, in vitro fertilization या अंतःपात्रीय निषेचन कहते हैं। यह तकनीक उन दंपतियों में प्रयुक्त की जाती है जिनमें या तो स्त्री में गर्भ नहीं ठहरता है, यानी ये किसके लिए अपनाया जाता है, तो वह लोग या वह स्त्रियां जिनमें गर्भ नहीं ठहरता है या सक्रिय अंडाणु नहीं है, उनमें सक्रिय नहीं है, अंडाणु बेकार हैं, या फिर पुरुष के वीर्य में शुक्राणु की कमी है। कहने का मतलब यह है कि ये उपयोग या विधि किसके लिए की जाती है, या तो स्त्री में गर्भ नहीं ठहर रहा है, या फिर उसके अंदर सक्रिय अंडाणु नहीं है, या फिर पुरुष जो उसका है, पति जो उसका है, उसमें शुक्राणुओं की कमी है। तो इस तकनीक में सहायक जनन प्रौद्योगिकी की सहायता से स्त्री या दाता के अंडाणु को पुरुष या दाता के शुक्राणु से मादा के शरीर के बाहर प्रयोगशाला में कृत्रिम रूप से निषेचित कराया जाता है। कहने का मतलब यह है कि पति को शुक्राणुओं को ले लिया जाता है, स्त्री के अंडाणुओं को ले लिया जाता है और प्रयोगशाला में, यानी कि शरीर के बाहर प्रयोगशाला में कृत्रिम माध्यम में निषेचन करवा देते हैं। अगर स्त्री अंडा नहीं दे पा रही है तो किसी दाता स्त्री से ले लेते हैं, या शुक्राणु पुरुष के नहीं है तो किसी दाता पुरुष से शुक्राणु को ले लेते हैं और फिर निषेचित कराया जाता है। इस प्रक्रिया को अंतःपात्रीय निषेचन कहा जाता है। अंतःपात्रीय निषेचन यानी पात्र के अंदर निषेचन, आईवीएफ यानी इन वाइट्रो फर्टिलाइजेशन तकनीक कहा जाता है। इसके पश्चात आठ कोशिकीय भ्रूण को फैलोपियन नलिका में स्थानांतरित कर देते हैं और निषेचन होने के बाद जब उसमें विदलन होता है फिर आठ कोशिकीय भ्रूण बन जाता है। तो आठ कोशिकीय भ्रूण को क्या करते हैं कि अंडवाहिनी में या ओविडक्ट में या फैलोपियन नलिका में स्थानांतरित कर देते हैं, डाल देते हैं। अब उसमें विकास होना शुरू होता है। विभिन्न अवस्थाओं के बाद में गर्भावधि जब पूर्ण हो जाती है तो पूर्ण होने पर स्त्री सामान्य रूप से शिशु को जन्म देती है। तो ये आईवीएफ हो जाएगा। अगले टॉपिक पर आते हैं। अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है टर्नर सिंड्रोम। टर्नर सिंड्रोम, तो टर्नर सिंड्रोम एक गुणसूत्री विकार होता है, क्रोमोसोमल डिसीज होती है, जिसमें रोगी व्यक्ति लिंग गुणसूत्र के लिए मोनोसोमिक होता है। जो रोगी व्यक्ति होता है वो लिंग गुणसूत्रों के लिए मोनोसोमिक होता है। मतलब ये हुआ कि जो टर्नर सिंड्रोम है ये लिंग गुणसूत्री विकार होता है और लिंग गुणसूत्रों के लिए मोनोसोमिक यानी कि एक लिंग गुणसूत्र की कमी हो जाती है। कुल गुणसूत्रों की संख्या एक लिंग गुणसूत्र कम होने के कारण 45 हो जाती है। भाई देखिए, लिंग गुणसूत्र एक्स एक्स होते हैं स्त्री में, अगर एक कम हो गया तो एक्स जीरो हो गया, एक कम हो गया तो 46 होते हैं तो 45 हो जाएंगे। इस तरह से 45 हो जाती है। शरीर अल्प विकसित होता है। ऐसी जो स्त्रियां होती हैं या ऐसे जो व्यक्ति होते हैं उनका शरीर अल्प विकसित स्त्री के समान हो जाता है, बंध हो जाता है, अंडाशय अवशेषी होता है या स्थित गुणसूत्रों में अनियोजन के कारण उत्पन्न हो जाती है। इनमें केवल एक ही एक्स गुणसूत्र पाया जाता है, एक्स जीरो हो जाता है। और इस तरह से एक चार्ट पूरा आपको बना देना है। इधर हो जाएगा एक्स वाई यानी कि पुरुष, इधर हो जाएगा एक्स एक्स यानी कि स्त्री, और फिर इसके गैमेट्स को निकाल देंगे। पुरुष में गैमेट्स होते हैं स्पर्म और स्त्री में गैमेट्स होते हैं ओवम या ओवा, और फिर इनका निकाल करके निषेचन करवा देंगे। इस तरह से दिखा देंगे पूरी प्रक्रिया। और हो जाएगा आपका काम। या फिर आप दूसरे तरीके का भी गुणसूत्र बना करके छियालीस और उसमें दिखा सकते हैं कि तेईसवीं जोड़ी में हो रहा है। तो चलिए अगले टॉपिक पर आते हैं। देखिए अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है डाउन सिंड्रोम। यह एक ऑटोसोमल विकार होता है। जो डाउन सिंड्रोम है ऑटोसोमल विकार है, जो 21वीं जोड़ी के गुणसूत्र में एकाधिसूत्रता या ट्राइसोमी के कारण हो जाता है। एकाधिसूत्रता का मतलब यह है कि एक अधिक गुणसूत्र हो जाता है, इसलिए एकाधिसूत्रता कहा गया है। वरना ट्राइसोमी कह दीजिए, ट्राइसोमी यानी तीन गुणसूत्र के कारण होता है। और किस जोड़ी में? तो 21वीं जोड़ी में। इसमें गुणसूत्रों की संख्या सैंतालीस हो जाती है। चूंकि 21वीं जोड़ी में दो गुणसूत्र थे लेकिन एक और बढ़ गया और सामान्य मनुष्य की प्रत्येक कोशिका में 46 गुणसूत्र पाए जाते हैं, एक बढ़ गया तो सैंतालीस हो जाएंगे, तो संख्या सैंतालीस हो जाती है। इस सिंड्रोम का वर्णन लैंगडन डाउन ने सन अठारह में किया था। इसका वर्णन कब किया? लैंगडन डाउन ने किया था। डाउन सिंड्रोम से पीड़ित व्यक्तियों का चेहरा मंगोलों के समान हो जाता है। जैसे मंगोलियन होते हैं बिल्कुल वैसा ही डाउन सिंड्रोम से पीड़ित व्यक्तियों का चेहरा हो जाता है। इसलिए इसे मंगोलियन जड़ बुद्धता भी कहा जाता है या मंगोलियन जड़ता भी कहा जाता है। इन व्यक्तियों का माथा चौड़ा, गर्दन छोटी व चौड़ी, अंगुलियां छोटी व ठूंठ के समान हो जाती, जैसे ठूंठ होता है, चेहरा चांद के समान, चांद जैसा, तथा नेत्र एक दूसरे से काफी दूरी पर स्थित होते हैं। तो ये हो जाएगा डाउन सिंड्रोम। और इस तरह से आपको 46 गुणसूत्र कुल बना देना है या 23 जोड़ी बना देना है। देखिए 46 अगर एक एक करके दोनों को गिनेंगे तो दो दो चार ऐसे 46 हो जाएंगे, और जोड़ी में गिनेंगे तो एक माता से एक पिता से आता है तो एक दो तीन चार ऐसे बना देंगे। देखिए इक्कीसवीं जोड़ी का विकार तो इक्कीसवीं जोड़ी में ट्राइसोमी कर देंगे। इस तरह से इसका चित्र हो जाएगा। अगले इंपॉर्टेंट टॉपिक पर आते हैं। फिर अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है बहुजीनी वंशागति। तो प्रकृति में अनेक लक्षणों के मात्र दो वैकल्पिक रूप ही नहीं मिलते हैं। कोई भी लक्षण हो उसके केवल दो वैकल्पिक रूप ही नहीं मिलते हैं। इसका मतलब यह हुआ कि जैसे मनुष्य है, मनुष्य की त्वचा है तो केवल काली ही नहीं होती है, उससे भी काली, उससे भी कम काली या उससे भी ज्यादा काली, और ऐसे ही कोई किसी व्यक्ति की त्वचा गोरी ही नहीं होती है, उससे भी गोरी, उससे भी कम गोरी, इस तरह से। यानी कि कहने का मतलब यह है कि प्रकृति में अनेक लक्षणों के मात्र दो वैकल्पिक रूप ही नहीं मिलते हैं, बल्कि यह क्रमिक स्तर प्रदर्शित करते हैं। जैसे मनुष्य में त्वचा का रंग गोरा या काला ही नहीं होता है, बल्कि इनके मध्य, इनके बीच अनेक डॉट्स भी पाए जाते हैं, अनेक लक्षण भी पाए जाते हैं। मनुष्य की लंबाई के भी केवल दो रूप ही नहीं मिलते। अगर लंबाई को देखा जाए तो लंबाई में भी केवल दो रूप ही नहीं मिलते हैं। यह मुख्यतः अनेक जीनों के योगात्मक प्रभाव के कारण उत्पन्न होता है। कई सारे जीन मिलकर ये प्रभाव उत्पन्न करते हैं। इस प्रकार के लक्षण बहुजीनी या मात्रात्मक लक्षण कहलाते हैं। दो से अधिक जीनों द्वारा नियंत्रित होने वाले या नियंत्रित होने के कारण यह बहुजीनी वंशागति कहलाती है, क्योंकि एक लक्षण दो से अधिक जीनों के द्वारा नियंत्रित हो रहा है, कंट्रोल हो रहा है, इसीलिए इसे बहुजीनी वंशागति कहा जाता है। मनुष्य में त्वचा का रंग तीन अलग अलग जीनों द्वारा ए, बी व सी ये माना गया है। मनुष्य में त्वचा का रंग तीन अलग अलग जीनों ए, बी व सी द्वारा निर्धारित होता है और प्रत्येक जीन अपूर्ण प्रभाविता के कारण त्वचा के रंग की एक इकाई का योगदान देता है। इतना लिख देंगे और आपका काम हो जाएगा बहुजीनी वंशागति में। चलिए अगले इंपॉर्टेंट टॉपिक पर आते हैं। फिर देखिए अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है सह प्रभाविता और अपूर्ण प्रभाविता। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है सह प्रभाविता और अपूर्ण प्रभाविता। जब प्रभावी लक्षण वाले जीन तथा अप्रभावी लक्षण वाले जीन दोनों साथ साथ एफ वन पीढ़ी में प्रकट होते हैं तो इसे सह प्रभाविता कहा जाता है। कोई भी प्रभावी लक्षण वाला जीन है, कोई अप्रभावी लक्षण वाला जो जीन होता है, दोनों ही साथ साथ प्रकट हो जाते हैं एफ वन पीढ़ी में, तो इसे सह प्रभाविता कहा जाता है। जैसे यहाँ पर लाल मवेशी लिया गया था, यहाँ सफेद मवेशी लिया गया था, ये लाल मवेशी था, ये सफेद मवेशी था, दोनों के बीच में क्रॉस करवाया गया, निषेचन करवाया गया, तो जो इसकी संतान हुई उस संतान के बाल कैसे थे? बाल लाल भी थे और सफेद भी थे, बीच बीच में लाल, बीच बीच में सफेद। इस तरह से दोनों के लक्षण प्रकट हुए, प्रभावी के भी लक्षण प्रकट हुए, अप्रभावी के भी लक्षण प्रकट हुए साथ साथ एफ वन पीढ़ी में, तो इसे ही सह प्रभाविता कहा जाता है। अथवा इसी परिभाषा को हम कह सकते हैं कि यदि किसी जीन के दोनों एलील समान रूप से साथ साथ प्रकट होते हैं तो उनकी अनुवांशिकता को ही सह प्रभाविता कहा जाता है। इस तरह से लाल मवेशी, सफेद मवेशी और चितकबरा मवेशी पूरा ये चार्ट बना देंगे और इसके बाद लिखेंगे लाल बालों वाले मवेशी तथा सफेद बालों वाले मवेशी का संकरण कराने पर एफ वन पीढ़ी में चितकबरे बालों वाले मवेशी उत्पन्न होते हैं। देखिए चितकबरे बालों वाले मवेशी उत्पन्न हो गए हैं। दूसरी पीढ़ी में एक अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में, जो दूसरी पीढ़ी हुई इसमें एक अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में, यानी एक जो 25 प्रतिशत है ये लाल बालों वाला है और जो 50 प्रतिशत है ये चितकबरे बालों वाले हैं और 25 प्रतिशत सफेद बालों वाले उत्पन्न होते हैं। इसी को एक अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में लाल, चितकबरे व सफेद बालों वाले मवेशी उत्पन्न हुए हैं। तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये हुई सह प्रभाविता। अब अपूर्ण प्रभाविता को देख लेते हैं। आप देखिए अपूर्ण प्रभाविता हेडिंग आप डाल सकते हैं। तो अपूर्ण प्रभाविता में एफ वन संकर जीवों का लक्षण रूप दोनों समयुग्मजी जनकों से नहीं मिलता है। जो एफ वन संकर का लक्षण रूप आया है ना तो इससे मिलता है ना तो इससे मिलता है, अपितु दोनों के बीच का होता है, यानी इन दोनों के बीच का होता है। इसकी खोज सन 1903 में कार्ल कोरेंस ने की थी। कार्ल कोरेंस ने क्या किया कि गुलाबांस के पुष्प पर प्रयोग किया था।
गुलाबांस का लाल पुष्प लिया और सफेद पुष्प लिया, ये P1 पीढ़ी थी, इसे क्या कहा था? P1 पीढ़ी, पेरेंटियल पीढ़ी, और दोनों के बीच में क्रॉस करवाया। क्रॉस करवाने पर यहाँ पर इनको गुलाबी फूल प्राप्त हुआ। ये था लाल, ये था सफेद, ना तो यहाँ लाल आया ना तो यहाँ सफेद आया, बल्कि यहाँ गुलाबी आया। इसीलिए कहा गया कि दोनों के बीच का होता है तो उसे ही क्या कहा जाता है? अपूर्ण प्रभाविता कहा जाता है। फिर आगे स्वपरागण कराया तो स्वपरागण कराने पर इन्हें एक अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में पुष्प प्राप्त होते हैं, यानी कि लाल पुष्प 25 प्रतिशत, गुलाबी पुष्प 50 प्रतिशत और सफेद पुष्प 25 प्रतिशत प्राप्त होते हैं। अब इसी को डिफाइन कर देंगे उदाहरण वाला कि गुलाबांस में लाल पुष्प और सफेद पुष्प में क्रॉस कराने पर F1 पीढ़ी में गुलाबी पुष्प होते हैं। इसके बाद गुलाबी पुष्प वाले F1 पीढ़ी में स्वपरागण कराने पर F2 पीढ़ी में लाल, गुलाबी तथा सफेद पुष्प वाले पौधे एक अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में बनते हैं। इस तरह से लिख देंगे। चलिए अगले इंपॉर्टेंट टॉपिक पर आते हैं। अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है हंसिया का रुधिराणु एनीमिया। देखिए इसको ऐसे भी पूछा जा सकता है सिकल सेल एनीमिया, चाहे सिकल सेल एनीमिया पूछा जाए, चाहे हंसिया का रुधिर एनीमिया पूछा जाए, एक ही बात है। तो यह मनुष्य में एक अप्रभावी जीन से होने वाला रोग है। कैसा रोग है? एक अप्रभावी जीन से होने वाला रोग है। जब अप्रभावी जीन समयुग्म की अवस्था में होता है, जो अप्रभावी जीन है जब समयुग्म की अवस्था में होता है तब सामान्य हीमोग्लोबिन के स्थान पर असामान्य हीमोग्लोबिन का निर्माण होने लगता है। जो सामान्य हीमोग्लोबिन थी उसके स्थान पर असामान्य हीमोग्लोबिन बनने लगती है। अप्रभावी जीन के कारण हीमोग्लोबिन की बीटा श्रृंखला में या बीटा चेन में छठे स्थान पर ग्लूटामिक अम्ल का स्थान वैलिन ले लेता है। क्या होता है इसमें सिकल सेल एनीमिया में कि ग्लूटामिक अम्ल का स्थान वैलिन ले लेता है, ग्लूटामिक अम्ल की जगह वैलिन आ जाता है। असामान्य हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन का वहन नहीं कर सकता है, क्योंकि सामान्य हीमोग्लोबिन हम जानते हैं आरबीसी में पाया जाता है, जो ऑक्सीजन का परिवहन करता है, वहन करता है, सभी कोशिकाओं तक ऑक्सीजन को ले जाता है। लेकिन असामान्य हीमोग्लोबिन बन गया है तो ये ऑक्सीजन का परिवहन नहीं कर पाएगा, ऑक्सीजन का वहन नहीं कर पाएगा। और लाल रुधिराणु हंसिया के आकार के हो जाएंगे। जो लाल रुधिराणु हैं ये हंसिया जैसे, टेढ़े टेढ़े हंसिया जैसे बन जाएंगे। ऐसे व्यक्तियों में घातक रक्तपलता हो जाती है। जो ऐसे व्यक्ति होते हैं उनमें घातक रक्तपलता हो जाती है, जिससे व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। जब रक्तपलता हो जाएगी तो व्यक्ति की मृत्यु हो जाएगी। विषम युग्म की व्यक्ति सामान्य होते हैं, जो विषम युग्म की होते हैं वो सामान्य होते हैं, किंतु ऑक्सीजन का आंशिक दाब कम होने पर इनके लाल रुधिराणु हंसिए के आकार के हो जाते हैं। विषम युग्म की व्यक्ति शारीरिक श्रम के कार्य नहीं कर पाते हैं। एचबीए जीन सामान्य हीमोग्लोबिन के लिए है, जबकि तथा एच बी एस जीन दात्र कोशिका अरिक्तता के लिए होता है। एच बी एस सामान्य हीमोग्लोबिन है, एच बी एस अगर है तो ये जीन दात्र कोशिका अरिक्तता के लिए है या फिर सिकल सेल एनीमिया के लिए है या हाशिया रुधिर एनीमिया के लिए है। अब इस तरह से सिकल सेल एनीमिया का यहाँ पर देखिए बना देंगे चित्र, ऐसे बना देना, शॉर्ट ले लीजिए, इस तरह से हो जाएगा। चलिए अगले इंपॉर्टेंट टॉपिक पर आते हैं। देखिए अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है टीकाकरण। तो संक्रामक रोगों के कारण शरीर में विशिष्ट लिम्फोसाइट के बन जाने से रोग के पुनः होने की संभावना कम हो जाती है। संक्रामक रोग अगर है तो संक्रामक रोगों के कारण शरीर में विशिष्ट जो लिम्फोसाइट्स होती हैं, लिम्फोसाइट कोशिकाएं हमारे शरीर में प्रतिरक्षा तंत्र की कोशिकाएं होती हैं, तो इनके बन जाने के कारण रोग के पुनः होने की संभावना कम हो जाती है। घातक रोगों से बचने के लिए किसी रोग के रोगाणुओं को प्रभावहीन बनाकर वैक्सीन के रूप में शरीर में पहुंचा दिया जाता है। अगर घातक रोगों से बचना है, किसी भी घातक रोग से बचना है तो क्या किया जाता है, कोई भी रोग है उस रोग के रोगाणुओं को प्रभावहीन बना दिया जाता है ताकि वो प्रभाव अपना न दिखा पाए। उन रोग के रोगाणुओं को प्रभावहीन बनाकर वैक्सीन के रूप में शरीर में पहुंचा देते हैं। इस प्रकार रोग के प्रति प्रतिरक्षा प्राप्त करने को ही टीकाकरण कहा जाता है। वैक्सीन के कारण शरीर में रोग से संबंधित प्रतिरक्षा बन जाती है और प्रतिरक्षा स्थापित हो जाती है। टाइफाइड, काली खांसी, डिप्थीरिया, टिटनेस, पोलियो, पीत ज्वर, खसरा, चेचक आदि रोगों के टीके लगाए जाते हैं टीकाकरण के माध्यम से। फिर अगले इंपॉर्टेंट टॉपिक पर आते हैं। इंपॉर्टेंट टॉपिक है एड्स। एड्स रोग का पता सन 1981 में चला था। 1983 में इस एड्स रोग के वायरस की खोज हुई थी और सन 1986 में इस वायरस को मानव प्रतिरक्षा अपूर्णता विषाणु नाम दिया गया था, ह्यूमन इम्यूनोडिफिशिएंसी वायरस कहा गया था या एचआईवी कहा गया था। लक्षण क्या होते हैं इसमें? एड्स के रोगी में निरंतर ज्वर, अतिसार, भूख न लगना, कमजोरी, थकावट, सिर दर्द, खांसी आदि लक्षण विकसित हो जाते हैं और कुछ समय पश्चात गुप्तांगों पर दाने या मस्से बन जाते हैं, जांघों पर गांठें बन जाती हैं। अंततः व्यक्ति का प्रतिरक्षण तंत्र इतना अक्षम हो जाता है कि विभिन्न संक्रामक रोगों से पीड़ित होकर मर जाता है। एचआईवी का प्रसारण कैसे होता है कहा जाए तो यह मुख्य रूप से लैंगिक सहवास, मादक पदार्थों के आदि व्यक्तियों द्वारा साझा इंजेक्शन सुई या फिर डॉक्टरों द्वारा साझा इंजेक्शन सुई का प्रयोग करने से फैलता है। यानी लैंगिक सहवास के द्वारा फैलता है। जो लोग मादक पदार्थ लेते हैं इंजेक्शन सुई के माध्यम से, तो अगर एक व्यक्ति को है तो दूसरे व्यक्ति को हो जाता है, इस तरह से फैलता है। संक्रमित व्यक्तियों के रक्ताधान, अगर कोई संक्रमित व्यक्ति है रक्ताधान करता है तो ऐसे भी फैलता है। भ्रूणी विकास के समय संक्रमित माताओं से रोग बच्चे में भी फैल जाता है। इतना लिखने के बाद में इतना लिखने के बाद में आप एचआईवी की रोकथाम लिख सकते हैं। अगर लॉन्ग क्वेश्चन में आता है तब भी हो जाएगा इस तरह से। देखिए इसका शॉर्ट ले लीजिए, और अगर शॉर्ट में आता है तो थोड़ा सा कम कर देना, इस तरह से हो जाएगा। अगले इंपॉर्टेंट टॉपिक पर आते हैं। अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है हॉट स्पॉट अथवा तप्त स्थल। तो संसार में मेगा डाइवर्सिटी वाले या मेगा डाइवर्सिटी जोन वाले कुछ ऐसे क्षेत्र होते हैं जहां जंतुओं और पादपों की जातियां बड़ी संख्या में पाई जाती हैं। कुछ ऐसे क्षेत्र हैं, मेगा डाइवर्सिटी वाले जोन हैं, जहां पर जंतुओं और पादपों की जातियां बड़ी संख्या में पाई जाती हैं, अधिक संख्या में पाई जाती हैं, किंतु उनके विनाश की संभावनाएं बहुत अधिक हैं। संख्या तो अधिक पाई जा रही है लेकिन उनके विनाश की संभावनाएं बहुत अधिक हैं। ऐसे क्षेत्रों को तप्त स्थल कहा जाता है या ऐसे ही क्षेत्रों को हॉट स्पॉट कहा जाता है। कहने का मतलब यह है कि संसार में या पृथ्वी पर ऐसे पादप और जंतु जो दुर्लभ हैं, जो खत्म होने की कगार पर हैं और उनकी संख्या बहुत अधिक जहां पर पाई जा रही है, तो उन्हीं क्षेत्रों को तप्त स्थल कहा जाता है या हॉट स्पॉट कहा जाता है। और इन क्षेत्रों के संरक्षण की अत्यधिक आवश्यकता होती है। उनको संरक्षित करने के लिए ही उन्हें हॉट स्पॉट में चेंज किया गया है, तप्त स्थल में चेंज किया गया है। वर्तमान में संसार में 34 हॉट स्पॉट निर्धारित किए गए हैं। पूरे संसार में इस समय 34 हॉट स्पॉट निर्धारित हैं। यह संसार के कुल क्षेत्रफल के 1.4% भाग में स्थित हैं। संसार की कुल मानव आबादी की 20% आबादी इस क्षेत्र में रहती है। जितनी भी पूरी संसार में मानव आबादी है, इसकी 20% आबादी इसी क्षेत्र में रहती है। इन क्षेत्रों में जैविक विविधता को नष्ट करने के लिए मानव ही उत्तरदायी है। जो जैविक विविधता वहां नष्ट हो रही है, बायोडायवर्सिटी नष्ट हो रही है, उस नष्ट करने के लिए कौन उत्तरदायी? तो मानव ही उत्तरदायी है। आवास नष्ट होने के कारण वन्य जीव जातियों की विलुप्त की संभावना बढ़ गई। क्योंकि उनके आवास नष्ट हो गए हैं, इसलिए वन में जो जीव जातियां पाई जा रही हैं उनकी विलुप्तता की संभावना बढ़ गई है। भारत में 3 हॉटस्पॉट हैं, पश्चिमी घाट हॉटस्पॉट, इंडो बर्मा हॉटस्पॉट और हिमालयन हॉटस्पॉट। चलिए इंपॉर्टेंट टॉपिक है पैलिंड्रोम। तो अक्षरों का वह समूह या वह शब्द जो आगे व पीछे दोनों तरफ से पढ़ने पर समान आते हैं या समान पढ़े जाते हैं, पैलिंड्रोम कहलाते हैं। जैसे नमन, इधर से पढ़ो तब भी नमन, इधर से पढ़ो तब भी नमन। जैसे मलयालम, इधर से पढ़ेंगे तब भी मलयालम और इधर से पढ़ेंगे तब भी मलयालम। तो अक्षरों का ऐसा समूह जो आगे व पीछे दोनों तरफ से पढ़ने पर एक समान पढ़ा जाता है, उसे ही पैलिंड्रोम कहते हैं। लेकिन अब डीएनए की बात हो रही है तो डीएनए में पैलिंड्रोम क्षारों के उस अनुक्रम को कहते हैं जो डीएनए की दोनों न्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाओं में five prime to three prime दिशा में पढ़ने पर एक समान पढ़े जाते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर G A A T T C five prime to three prime दिशा में पढ़ा, फिर इधर से पढ़िए five prime to three prime G A A T T C एक ही है। तो चाहे आप इधर से पढ़े तब भी एक जैसा है, इधर से पढ़े तब भी, आगे से पढ़े तब भी, पीछे से पढ़े तब भी समान पढ़े जाते हैं, उन्हें ही पैलिंड्रोम कहा जाता है। फिर है अगला टॉपिक बीटी फसलें। तो बेसिलस थुरिंजिएंसिस नामक जीवाणु को संक्षिप्त में बीटी कहा जाता है। जो बेसिलस थुरिंजिएंसिस जीवाणु है, इसको bacillus for B, thuringiensis for T, BT, इसलिए इसको बीटी कहा जाता है। इसमें पाए जाने वाले अविष कीट प्रतिरोधी का कार्य करते हैं। जिसमें अविष पाया जाता है, एंडोटॉक्सिन प्रोटीन पाई जाती है, एंडोटॉक्सिन विष पाया जाता है, वो कीट प्रतिरोधी का कार्य करता है। बीटी अविष या बीटी जीन को अनुवांशिक अभियांत्रिकी द्वारा फसल में समावेशित करके बीटी फसल तैयार की जाती है। उस जीन को क्या करते हैं कि फसल में ट्रांसफर कर देते हैं, रूपांतरित कर देते हैं और बीटी फसल बन जाती है। यह कीट प्रतिरोधी होती है। जितने भी बीटी फसलें होती हैं ये कीटों के प्रति प्रतिरोधी होती हैं, उसमें कीट नहीं लगते हैं। प्रमुख अविष प्रोटीन को क्राई से दर्शाया जाता है और इस प्रोटीन को क्या कहा जाता है? क्राई प्रोटीन कहा जाता है। ये अविष प्रोटीन विभिन्न प्रकार के कीटों से फसल को सुरक्षा प्रदान करती है। जो विभिन्न प्रकार के कीट आते हैं फसल को नुकसान करने, उससे सुरक्षा प्रदान करती है। हमारे देश में मुख्यतः बीटी कपास उगाई जाती है। जो हमारा देश है यहाँ पर मुख्य रूप से बीटी कपास उगाई जाती है। अन्य प्रमुख बीटी फसलें जैसे बीटी बैंगन है, बीटी आलू है, बीटी मक्का है, बीटी तंबाकू है आदि होती हैं। तो इस तरह से लिख देंगे और आपका काम हो जाएगा। फिर अगले इंपॉर्टेंट टॉपिक पर आते हैं। अगला टॉपिक है उत्परिवर्तनवाद। उत्परिवर्तन किसे कहते हैं पहले जान लेते हैं। तो अनुवांशिक पदार्थ की संरचना में अचानक होने वाले परिवर्तन ही उत्परिवर्तन है। जो अनुवांशिक पदार्थ होता है, ये जो जीन होते हैं, उसमें होने वाले अचानक परिवर्तन उत्परिवर्तन कहलाते हैं। और उत्परिवर्तन वो हुंगो डिव्रीज ने दिया था। हॉलैंड के वैज्ञानिक हुंगो डिव्रीज एक प्रसिद्ध वनस्पति शास्त्री थे। इन्होंने संध्या प्रिमरोज या आइनोथेरा लेमेर्कियाना नामक पादप पर प्रयोग किए और दो स्पष्ट किस्में देखी, जिनमें तने की लंबाई, पत्तियों की आकृति, पुष्पों की आकृति व रंग में स्पष्ट भिन्नताएं थी, अलग-अलग थे। इन्होंने यह भी देखा कि अन्य पीढ़ियों में कुछ अन्य प्रकार की वंशागत भिन्नताएं भी उत्पन्न हुई हैं और जाति लक्षणों में होने वाले इन आकस्मिक वंशागत परिवर्तनों को डिव्रीज ने उत्परिवर्तन कहा था। सन 1901 में इन्होंने इस संबंध में एक उत्परिवर्तन सिद्धांत भी प्रस्तुत किया। उसी सिद्धांत को उत्परिवर्तनवाद कहा जाता है। जाति का प्रथम सदस्य जिसमें उत्परिवर्तन होता है उत्परिवर्तक कहलाता है। जो जाति का प्रथम सदस्य है जिसमें उत्परिवर्तन होता है उसे उत्परिवर्तक कहा जाता है। उत्परिवर्तन अनिश्चित होते हैं, निश्चित नहीं होते हैं, ये अनिश्चित होते हैं तथा लाभदायक या हानिकारक दोनों प्रकार के हो सकते हैं। फिर अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है हार्डी वीनबर्ग का नियम। देखिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जा सकता है ये, या फिर टिप्पणी में जरूर आएगा। सन 1908 में इंग्लैंड के गणितज्ञ जी एच हार्डी और जर्मन फिजिशियन वीनबर्ग ने स्पष्ट किया कि उन सभी बड़ी मेंडेलियन आबादियों में विभिन्न जीन्स व जीन रूपों की आपेक्षिक आवृत्तियां पीढ़ी दर पीढ़ी स्थायी रहती हैं, जिनमें किसी भी प्रकार के अनुवांशिक परिवर्तन नहीं होते हैं। यानी जिनमें किसी भी प्रकार के अनुवांशिक परिवर्तन नहीं होते हैं, जेनेटिक चेंजेस नहीं होते हैं, उनकी आपेक्षिक आवृत्तियां पीढ़ी दर पीढ़ी स्थायी रहती हैं। जीन पूल स्थायी रहता है। कहने का मतलब यह है कि किसी भी प्रकार के जीन उत्परिवर्तन नहीं होते हैं, तभी जीन पूल स्थायी रहेगा। लैंगिक जनन होता है और युग्मकों का समेकन संयोगिक होता है, प्राकृतिक वर्ण नहीं पाया जाता है। इस सिद्धांत के अनुसार एक बड़ी जीव आबादी का जीन, इस सिद्धांत में वास्तव में क्या था कि एक बड़ी आबादी का जीन पूल तब तक अपरिवर्तित रहता है जब तक विकास को प्रेरित करने वाले कारक जैसे जीनी अपवहन, पारगमन उत्परिवर्तन, संयोगिक मैथुन तथा प्राकृतिक वर्ण उसको प्रभावित नहीं करते हैं। फिर आगे लिखेंगे, फिर देखिए आगे लिखेंगे, अगर किसी आबादी के जीन पूल में एक जीन युगल ए ए यानी कैपिटल ए स्मॉल ए को एक माना जाए तथा प्रभावी जीन ए व अप्रभावी जीन स्मॉल ए की आवृत्तियों को क्रमशः पी तथा क्यू की सहायता से दर्शाया जाए तो P plus Q is equal to one इनकी जीन प्रारूप आवृत्ति होगी P प्लस क्यू का whole square is equal to one, अथवा हम लिख सकते हैं कि P square plus two P Q plus Q square is equal to one. इस सिद्धांत के अनुसार यदि कोई आबादी अनुवांशिकी संतुलन में है, कहने का मतलब यह है कि जीन आवृत्ति में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है, तो इसका तात्पर्य विकास की दर भी शून्य होगी। चलिए अगले इंपॉर्टेंट टॉपिक पर आते हैं। अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है कोएसरवेट्स। ये जैव विकास से संबंधित सारे हैं। तो कोएसरवेट्स में क्या है, विरोधी विद्युतावेशी कोलाइडी बूंदों के इकट्ठा होने से और अधिक बड़े कोलाइडी तंत्र बने। जो विरोधी विद्युतावेशी कोलाइडी कण थे, बूंदे थी, उनके इकट्ठा होने से जब वो इकट्ठा हो गई तो और अधिक बड़े कोलाइडी कण बन गए। ओपेरिन ने इन्हें कोएसरवेट्स कहा था। इन्हीं कोलाइडी कणों को, माइक्रोस्फीयर को ओपेरिन ने क्या कहा, कोएसरवेट्स कहा। उन्होंने जिलेटिन, गोंद आदि से कृत्रिम कोएसरवेट्स भी बनाए थे। जो ओपेरिन थे, इन्होंने जिलेटिन से, गोंद से आदि से कृत्रिम कोएसरवेट्स भी बनाए थे। संभवतः कुछ कोएसरवेट्स में न्यूक्लियोप्रोटीन केंद्र में, कुछ ऐसे कोएसरवेट्स थे, संभव रूप में यह था कि न्यूक्लियोप्रोटीन्स केंद्र में और उनके बाहर अन्य कार्बनिक पदार्थ पोषक तत्वों के रूप में इकट्ठा हो गए। न्यूक्लियोप्रोटीन केंद्र में था और उसके बाहर अन्य पोषक पदार्थ इकट्ठा हो गए। इनकी सतह पर लिपिड अणुओं के विन्यास से आद्य कोशिका कला बनी और इनकी सतह पर लिपिड अणुओं का विन्यास हो गया, इसलिए आद्य कोशिका कला बनी। इससे कोसरवेट्स बाहरी जलीय माध्यम से अलग हो गए। इस प्रकार इन पूर्वजीवी रचनाओं में व्यक्तता का विकास हुआ। द्विभाजन और कलिकोत्पादन द्वारा इनकी संख्या में वृद्धि गुणोत्तर होती गई। इस प्रकार की स्वतंत्र व स्वगुणित बूंद सदृश इकाइयां आद्य कोशिकाएं कहलाती हैं। कुल मिलाकर कहने का मतलब यह है कि कोसरवेट्स से ही आद्य कोशिकाओं का निर्माण हुआ था। फिर अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है अनुवांशिक अपवाह अथवा जेनेटिक ड्रिफ्ट। चाहे अनुवांशिक अपवाह कहा जाए, चाहे अंग्रेजी में जेनेटिक ड्रिफ्ट कहा जाए, एक ही बात है। तो छोटी आबादियों में बिना प्राकृतिक चयन के एलील्स के विलुप्त होने या स्थापित होने को अनुवांशिक अपवाह कहा जाता है। अनुवांशिक अपवाह या जेनेटिक ड्रिफ्ट क्या है? जो छोटी आबादियां होती हैं उनमें बिना प्राकृतिक चयन के एलील्स जो होते हैं विलुप्त हो जाएं या फिर स्थापित हो जाएं, इसे ही अनुवांशिक अपवाह कहा जाता है। जीनी अपवाहन के कारण कभी-कभी लाभदायक एलील्स या युग्म विकल्पी आबादी के जीन पूल से विलुप्त हो जाते हैं। जो जीनी अपवहन है इसके कारण क्या होता है कि कभी-कभी ऐसा होता है या ऐसा देखा गया है कि लाभदायक एलील्स या युग्म विकल्पी जीन पूल से विलुप्त हो जाते हैं और कभी-कभी हानिकारक एलील्स की जीन आवृत्ति बढ़ जाती है और हानिकारक कभी-कभी बढ़ जाते हैं। महामारियां, परभक्षण तथा वातावरणीय संकटों के कारण छोटी आबादियों में जीनी अपवहन हो जाता है। महामारी आ गई, कहीं परभक्षण हो गया, कहीं वातावरण के कोई संकट पैदा हो गया, तो ऐसी छोटी जो आबादियां होती हैं उनमें जीनी अपवहन हो जाता है और जीनी अपवहन के कारण एलील्स विलुप्त होने से छोटी आबादियों में समयुग्मता का विकास होता है। इस तरह से लिख देंगे। और अधिक अच्छी तरह से समझने के लिए चित्रों के माध्यम से हमारे चैनल से जीनी अपवहन व जेनेटिक ड्रिफ्ट वाला वीडियो देखिए, तुरंत समझ में आ जाएगा। अगले इंपॉर्टेंट टॉपिक पर आते हैं, जैव उर्वरक। तो ये मृदा की उर्वरता एवं पोषक गुणवत्ता में वृद्धि करते हैं। जो जैव उर्वरक है अर्थात जैविक पदार्थ इसमें मिला है, ऐसे उर्वरक जिनमें जैविक पदार्थ मिला हो उन्हें जैव उर्वरक कहते हैं। तो ये मृदा की उर्वरता और पोषक गुणवत्ता में वृद्धि करते हैं। जैसे राइजोबियम जीवाणु जो होता है, ये सहजीवी के रूप में जो दलहनी पौधों की जड़ें होती हैं, जो मटर कुल के पौधों की जड़ें होती हैं, उनके ग्रंथियों में पाया जाता है। दलहनी पौधों की जड़ ग्रंथियों में राइजोबियम नामक जीवाणु पाया जाता है और किस रूप में? सहजीवी के रूप में। यह वायुमंडल की स्वतंत्र नाइट्रोजन को नाइट्रोजन यौगिकों में बदल देता है। जो वायुमंडल की स्वतंत्र नाइट्रोजन है, N2 है, उसको नाइट्रोजन यौगिकों में चेंज कर देता है। साइनोबैक्टीरिया जैसे नास्टाक, एनाबीना, आसिलेटोरिया, स्वतंत्र जीवी जीवाणु एजोटोबैक्टर, क्लास्ट्रीडियम, एजोस्पाइरिलम वायुमंडलीय नाइट्रोजन को नाइट्रोजन यौगिकों में बदल देते हैं। अगर इस जीवाणु को छोड़ दें, साइनोबैक्टीरिया को लें तो नास्टाक है, एनाबीना है, आसिलेटोरिया है। इसके अलावा स्वतंत्र जीवी जीवाणु एजोटोबैक्टर, क्लास्ट्रीडियम आदि जो होते हैं वायुमंडलीय नाइट्रोजन को नाइट्रोजन यौगिकों में चेंज कर देते हैं। मृतोजीवी जीवाणु मृत कार्बनिक पदार्थों का विघटन करके नाइट्रोजन स्थिरीकरण करके सहायता करते हैं, जैसे बेसिलस माइकोइडस, नाइट्रोमोनास, नाइट्रोबैक्टर आदि होते हैं। अगर जैव उर्वरक के लाभ देखा जाए तो जैवीय स्रोतों से प्राप्त जैव उर्वरक मृदा की उर्वरता को बढ़ाते हैं। इसके साथ ही ये मृदा गठन को कृषि योग्य बनाते हैं। जो मृदा गठन होता है उसको खेती करने योग्य बनाते हैं। फिर अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है जीएमओ अर्थात जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। तो ये अनुवांशिक इंजीनियरिंग द्वारा विकसित जंतु हैं। जो जीएमओ हैं ये जेनेटिक इंजीनियरिंग के द्वारा विकसित जंतु हैं जिनके जीनोम में किसी अन्य जंतु या किसी अन्य पादप कोशिका के विजातीय वांछित लक्षण वाले जीन या जीन खंडों या कह लो कि गुणसूत्रों का निवेश किया जाता है। किसी एक जंतु में किसी दूसरे जंतु के जीन या जीन खंड को निवेशित करना होता है, उसे जीएमओ, ऐसे जीएमओ तैयार किए जाते हैं। जीन स्थानांतरण से उच्च गुणवत्ता वाले तथा अधिक मात्रा में दूध, मांस, ऊन आदि देने वाले जंतुओं के विकास को आणविक खेती कहा जाता है। अगर आणविक खेती कहा जाए तो ये परिभाषा आप लिख सकते हैं। अनेक जीन रूपांतरित जंतुओं जैसे चूहा, खरगोश, भेड़, बकरी, गाय, भैंस, मुर्गी, मछली, मेढक, कीट आदि का विकास किया जा चुका है। यानी ये जीएमओ या जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म होते हैं, उदाहरण हैं। और अनुवांशिक रूप से रूपांतरित फसलों से प्राप्त होने वाला भोजन अनुवांशिक रूपांतरित भोजन कहलाता है। इसमें पारजीनी से उत्पन्न प्रोटीन पाया जाता है, जैसे क्राई प्रोटीन। अब देखिए अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है बायोगैस। यह अनेक गैसों का मिश्रण होता है। इसमें मीथेन की मात्रा सर्वाधिक होती है, यानी मुख्य रूप से जो गैस है इसमें मीथेन होती है और सबसे अधिक मात्रा में पाई जाती है। गोबर गैस या बायोगैस ज्वलनशील गैस है। जो गोबर गैस है अथवा बायोगैस इसी को कहा जाता है, ये ज्वलनशील गैस है। इसका उपयोग प्रकाश में किया जाता है, खाना बनाने में किया जाता है। बायोगैस संयंत्र 12 से 15 फीट गहरा गड्ढा होता है, उसी में बनाया जाता है। तो इस तरह से देखिए बायोगैस संयंत्र आप बना देना और आपको नंबर तीन पूरे पूरे मिल जाएँगे। फिर अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है खाद्य श्रृंखला। खाद्य श्रृंखला पादपों द्वारा भोज्य पदार्थों को ऊर्जा के रूप में संचित करना तथा फिर पादपों से विभिन्न पोषी स्तरों के जीवों में भोजन के साथ इस ऊर्जा का स्थानांतरण खाद्य श्रृंखला कहलाता है। खाद्य श्रृंखला क्या है? जैसे उत्पादक हैं शाकाहारी, फिर मांसाहारी, फिर उपघटक। उत्पादक जैसे हरे पौधे हैं, हरे पौधे हो जाएँगे उत्पादक। शाकाहारी को आप लिख सकते हैं टिड्डा, जैसे लिख लीजिए टिड्डा।
और फिर मांसाहारी को आप इसमें टिड्डा के बाद मेढक लिख लीजिए, जब मेढक मर जाएगा तो सूक्ष्म जीव खाएँगे। तो कुल मिलाकर कहने का मतलब यह है कि जैसे हरा पौधा, हरे पौधे को टिड्डे ने खाया, टिड्डे को मेढक ने खाया, मेढक को सांप ने खाया, सांप को अब घटक उसको खत्म कर दिए जब मर गया तो। तो इस तरह से चलती है खाद्य श्रृंखला। अपघटक खाद्य श्रृंखला का अंतिम स्तर होता है। जो अपघटक है ये खाद्य श्रृंखला के अंतिम स्तर होते हैं, जो मृत उत्पादक व उपभोक्ता के जटिल कार्बनिक पदार्थों का अपघटन कर उन्हें सरल कार्बनिक पदार्थों में तोड़ देते हैं और पुनः चक्रण करते हैं। प्रकृति में खाद्य श्रृंखला तीन प्रकार की होती हैं, जैसे घास, खरगोश, लोमड़ी, भेड़िया, चीता। घास को खरगोश ने खाया, खरगोश को लोमड़ी खा गई, लोमड़ी को भेड़िया खा गया और भेड़िया को चीते ने खा लिया। ऐसे ही घास कीट खाते हैं, कीट को मेढक खाता है, मेढक को सर्प खा जाता है और सर्प को मोर खा जाता है। ऐसे ही जो घास है इसको टिड्डा खाता है, टिड्डे को चिड़िया खा लेती है, चिड़िया को सर्प खा लेता है और सर्प को बाज खा लेता है। ये खाद्य श्रृंखला हो जाएगी। चलिए अगले इंपॉर्टेंट टॉपिक पर आते हैं, प्रतिरक्षी अणु। हालाँकि इसका चित्र ही बनाने को आता है, लेकिन थोड़ा सा लिखकर भी मैंने बता दिया है। किसी प्रतिजन की अनुक्रिया में बनी प्रोटीन जो उस प्रतिजन से क्रिया करके उसे निष्क्रिय कर देती है, प्रतिरक्षी कहलाती है, या इम्यूनोग्लोबुलिन प्रोटीन अणु प्रतिजन प्रतिक्रिया के फलस्वरूप बनते हैं। इस तरह से चित्र बना देंगे और आपका काम हो जाएगा। अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है बायोपायरेसी। तो किसी एक देश या चिकित्सा उद्योग द्वारा किसी दूसरे देश के जैविक संसाधनों या स्रोतों का बिना आज्ञा के उपयोग में लाने को बायोपायरेसी कहा जाता है। कोई दो देश हैं, एक देश ने क्या किया कि दूसरे देश के जैविक संसाधनों का बिना उसको बताए, बिना उसकी अनुमति लिए ही यूज कर लिया, इसे ही बायोपायरेसी कहा जाता है। अनेक विकसित देश और बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ विभिन्न राष्ट्रों के जैविक संसाधनों का दोहन करके लाभ उठा रही हैं। विकसित देश अपने औद्योगिक ज्ञान के आधार पर जीव और उनके जीनोम का उपयोग विभिन्न उत्पाद तैयार करने, करने में कर रही हैं। भारतवर्ष में जैव विविधता सर्वाधिक है, यहाँ बायोपायरेसी भी अधिक है, क्योंकि भारतवर्ष में जैव पेटेंट के लिए जागृति की कमी है। जैसे बासमती चावल को अमेरिका की एक कंपनी द्वारा पेटेंट कर लिया गया है। हल्दी, करेला, जामुन, नीम, अदरक, आंवला, अमलतास आदि को विकसित देश पेटेंट कराकर इन पर एकाधिकार प्राप्त कर रहे हैं। फिर अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है अनुवांशिक कोड या जेनेटिक कोड। तो संदेशवाहक आरएनए या एमआरएनए पर उपस्थित तीन क्षारकों का एक समूह जो एक अमीनो अम्ल को कोडित करता है या पहचानता है, अनुवांशिक कूट कहलाता है।
तीन क्षारकों के विभिन्न संयोग से चौसठ कोड बनते हैं या चौसठ कोटान बनते हैं। अनुवांशिक कोड का शब्दकोश खुराना ने तैयार किया था, खुराना ने, और इसके लिए उन्हें नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ था। चौसठ अनुवांशिक कूट 20 अमीनो अम्ल को पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला में स्थापित करते हैं या कोडित करते हैं। अनुवांशिक कूट की विशेषताएं क्या हैं? तो अनुवांशिक कूट तीन नाइट्रोजनी क्षारकों के क्रम से बनता है और एक अमीनो अम्ल के लिए एक से अधिक अनुवांशिक कूट प्रयोग हो सकते हैं। जैसे आर्जिनिन को कोडित करने का कार्य A G A, A G G, G C G A करते हैं। सभी जीवों के लिए एक समान अनुवांशिक कूट या सभी जीवों के लिए समान अनुवांशिक कूट अमीनो अम्ल के लिए भी समान ही होते हैं। फिर अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है परजीविता, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यह दो विभिन्न जातियों के जीवों के बीच पाया जाने वाला पारस्परिक संबंध है। दो विभिन्न जातियों के बीच पाया जाने वाला पारस्परिक संबंध जिसमें परजीवी अपना भोजन पोषक से प्राप्त करता है और इस संबंध में परजीवी को लाभ लेकिन पोषक की हानि होती है, इसे ही परजीविता कहा जाता है। यानी इसमें दो जीवधारी होते हैं, एक तो परजीवी, दूसरा पोषक, और परजीवी क्या करता है, पोषक से लाभ लेता है। तो परजीवी को तो लाभ होता है लेकिन पोषक की हानि हो जाती है। इस प्रकार का संबंध प्रकृति में व्यापक रूप से देखने को मिलता है। परजीवी पोषक को नष्ट नहीं करता। परजीवी निम्नलिखित अनेक प्रकार के होते हैं, जैसे तने पर पूर्ण परजीवी अमरवेल या कसकुटा जो होता है, तने पर पूर्ण परजीवी कुस्कुटा या अमरवेल, तने पर आंशिक परजीवी विस्कम लोरेंथस, मूल पर पूर्ण परजीवी रेफ्लेशिया ऑरोबैंकी या बेलेनोफोरा। फिर अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है इंटरफेरॉन। तो वायरसों द्वारा संक्रमित कोशिकाएं विशेष एंटीवायरल प्रोटीन बनाती हैं। जो वायरस से संक्रमित कोशिकाएं होती हैं वह विशेष एंटीवायरल प्रोटीन का निर्माण करती हैं। इनका स्राव ऊतक द्रव में करती हैं। ये एंटीवायरल प्रोटीन इंटरफेरॉन्स कहलाते हैं। यही एंटीवायरल प्रोटीन क्या कहलाती है? इंटरफेरॉन कहलाती हैं। इंटरफेरॉन असंक्रमित कोशिकाओं की सतह पर चिपक कर कुछ विशेष एंजाइम के संश्लेषण को प्रोत्साहित करते हैं। जो असंक्रमित कोशिकाएं होती हैं उनकी सतह पर चिपक जाते हैं और कुछ विशेष एंजाइम के संश्लेषण को प्रोत्साहित करते हैं, जो वायरल एमआरएनए नष्ट करके वायरल प्रोटीन के संश्लेषण को रोकते हैं। अतः इंटरफेरॉन स्वस्थ पोषक कोशिकाओं को वायरल संक्रमण से सुरक्षा प्रदान करते हैं। मेन पॉइंट है ये। इंटरफेरॉन क्या करते हैं? स्वस्थ पोषक जो कोशिकाएं होती हैं उनको वायरल संक्रमण से सुरक्षा प्रदान करते हैं। इंटरफेरॉन की खोज आइजैक तथा लिंडेमान नामक वैज्ञानिकों ने की थी। इंटरफेरॉन की खोज किसने की? तो आइजैक और लिंडेमान नामक वैज्ञानिकों ने की थी। उन्होंने इन्फ्लुएंजा वायरस के संक्रमण पर निष्क्रिय की गई इन्फ्लुएंजा वायरस के बाधक प्रभाव का अध्ययन किया था और इंटरफेरॉन के इसी गुण के कारण इंटरफेरॉन का कैंसर तथा हेपेटाइटिस बी व सी के उपचार में प्रयोग किया जाता है। अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है जीन बैंक। संकरण योग्य वन्य प्राणी और पादपों को जिस प्राकृतिक आवास में सुरक्षित रखते हैं उसे जीन बैंक कहा जाता है। यानी संकरण करने के लिए वन्य प्राणी और पादपों को जिस प्राकृतिक आवास में रखा जाता है, सुरक्षित सेव करके रखा जाता है, उसे ही जीन बैंक कहते हैं। आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण प्रजातियां एवं वन्य जीवधारी दोनों ही जैव विविधता के लिए उपयोगी हैं। तो इस तरह से पूरा लिख देंगे, शॉर्ट ले लीजिए। सहोपकारिता तो दो जीवों के बीच का ऐसा पारस्परिक संबंध जिसमें दोनों सहभागी समान रूप से लाभान्वित होते हैं। ये जीवित रहने, भोजन तथा कॉलोनी बनाने में एक दूसरे की सहायता करते हैं, उसे ही सहोपकारिता कहा जाता है, जैसे लाइकेन व साइकस की प्रवालाभीय जड़ें। फिर अगला है सहभोजिता। तो इस प्रकार के संबंध में दोनों में से केवल एक ही सहभोजी लाभान्वित होता है, लेकिन दूसरे की हानि नहीं होती है। कहने का मतलब यह है कि कोई दो सहभोजी हैं जिसमें एक सहभोजी दूसरे से लाभ लेता है, लेकिन दूसरे सहभोजी को इससे कोई भी हानि नहीं होती है, ना तो लाभ होता है ना ही हानि होती है, उसे ही सहभोजिता कहा जाता है। इस संबंध का आधार संरक्षण, स्थानांतरण, आवासीय स्थल व भोजन हो सकता है। जैसे आर्किड किसी वृक्ष की शाखा पर चिपकने वाली शाखाओं की सहायता से चिपका रहता है, जबकि वायवीय जड़ें वायु से नमी का अवशोषण करती हैं। जैसे क्लेडोफोरा शैवाल घोंघे की खोल पर पाया जाता है, कंठलताएं वृक्षों का उपयोग सहारे के लिए ही करती हैं। फिर अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है पीसीआर, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। तो इलेक्ट्रोफोरेसिस द्वारा अलग किए गए जीन या डीएनए खंड की पीसीआर विधि द्वारा बड़े कम समय में अनेक प्रतिलिपियां तैयार की जा सकती हैं। पीसीआर का अर्थ है पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। डीएनए की अनेक प्रतिलिपियां कोशिका के बाहर इन विट्रो बनाने की इस विधि की खोज कैरी मुलिस ने की थी, यानी पीसीआर की खोज कैरी मुलिस ने की थी। इसके लिए ताप स्थिर एंजाइम टक डीएनए पॉलीमरेज आवश्यक है और उसको थर्मस एक्वेटिकस नामक बैक्टीरिया से प्राप्त किया गया है। ये बैक्टीरिया गर्म झरनों तथा हाइड्रोथर्मल वेंट्स में रहते हैं, अतः इनका पॉलीमरेज एंजाइम उच्च ताप पर भी क्रियाशील रहता है। वास्तव में टक डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम की उच्चतम क्रिया दर 75 से 80 डिग्री के बीच रहती है, जिस पर लगभग 150 न्यूक्लियोटाइड प्रति सेकंड तक जोड़ सकती है। फिर अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है ड्रग्स और अल्कोहल। अल्कोहल और ड्रग्स के प्रयोग से व्यक्ति पर शारीरिक, मानसिक, व्यवहारगत प्रभाव पड़ते हैं। शरीर पर भी प्रभाव पड़ता है, मानसिक प्रभाव पड़ता है, व्यवहारिक प्रभाव पड़ता है। ड्रग्स के सामाजिक व आर्थिक प्रभाव भी हैं जो समुदाय व राष्ट्र को भी प्रभावित करते हैं। अल्कोहल या ड्रग्स के तत्कालीन प्रतिकूल प्रभाव असंतुलित व्यवहार, बर्बरता और हिंसा के रूप में व्यक्त होते हैं। इनकी अत्यधिक मात्रा में सेवन से श्वसन घात हो जाता है, हृदय घात हो जाता है अथवा प्रमस्तिष्क रुधिर स्राव के कारण भी मृत्यु हो सकती है। अल्कोहल ड्रग्स के प्रयोग से व्यक्ति का सामाजिक जीवन प्रभावित होता है। अल्कोहल के प्रभाव से लीवर सिरोसिस तथा आमाशय एवं आंतों में पेप्टिक अल्सर हो जाता है। उपचार के लिए आवश्यक समकक्षी दबाव से बचना चाहिए। शिक्षा और परामर्श द्वारा उचित मार्गदर्शन करना चाहिए। चिकित्सीय सहायता से अल्कोहल के सेवन से छुटकारा पाना चाहिए। अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है आणविक कैंची या प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम या प्रतिबंधन एंजाइम। तो डीएनए को काटने वाले एंजाइम को प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज कहा जाता है। जो डीएनए को स्पेसिफिक प्लेसेस से कट लगाता है उसे ही प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज कहते हैं। ये डीएनए द्विक को विशेष न्यूक्लियोटाइड अनुक्रमों पर इस प्रकार तोड़ते हैं। उनके दोनों रज्जुकों या दोनों चेन के मुख या विमुख सिरों पर कुछ अयुग्मित क्षारक होते हैं, जिससे ये सिरे चिपचिपे होते हैं। इन पर न्यूक्लियोटाइड्स के पैलिंड्रोम्स होते हैं। इन स्थानों पर डीएनए के दोनों वलयकों के अयुग्मित दिशा में न्यूक्लियोटाइड्स का अनुक्रम समान होता है। इसके बाद डालेंगे जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। तो प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम द्वारा डीएनए को काटने से डीएनए का खंडन हो जाता है। इन खंडों को जेल इलेक्ट्रो या जेल विद्युतीकरण संचलन कहते हैं। आपको बता दें कि डीएनए खंड ऋणात्मक आवेशित अणु होते हैं। इन्हें विद्युत क्षेत्र में माध्यम द्वारा एनोड की तरफ बलपूर्वक भेजकर अलग किया जा सकता है। सामान्यतः समुद्री शैवाल से प्राप्त एगारोज जेल का प्रयोग इसमें। तो इसमें होता क्या है कि एक ट्रे होता है और इसको क्या किया जाता है कि विद्युत के द्वारा कनेक्ट कर दिया जाता है इस ट्रे को, और इसमें वेल होती हैं जिसमें वो जिसमें डीएनए के खंड थे उसको कर देते हैं। तो ये जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस क्या करती है कि डीएनए के खंडों को उनके आकार के अनुसार अलग अलग कर देती है। इसे ही जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस कहा जाता है। फिर अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है प्लाज्मिड। तो जीवाणु कोशिका में वृत्ताकार डीएनए अणु के अतिरिक्त कुछ छोटे छोटे डीएनए अणु पाए जाते हैं जिन्हें प्लाज्मिड कहा जाता है। इनमें द्विगुणन की क्षमता होती है। इन्हें जीवाणु कोशिकाओं से अपकेंद्रण द्वारा पृथक कर लिया जाता है, आइसोलेशन द्वारा पृथक कर लिया जाता है। इनका उपयोग वांछित जीन को जोड़कर पुनर्संयोजित डीएनए अणु का निर्माण करने के लिए किया जाता है या रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाने में किया जाता है। यह क्रिया डीएनए लाइगेज एंजाइम की सहायता से की जाती है। प्लाज्मिड वाहक का कार्य करते हैं, वेक्टर का कार्य करते हैं। वैज्ञानिकों ने जीवाणुओं के विविध प्लाज्मिड खंडों को जोड़कर कृत्रिम वाहक प्लाज्मिड बनाए हैं, जैसे पीबीआर 322 को ई कोलाई के प्लाज्मिड से तैयार किया गया है। अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है बायोरिएक्टर। तो इस उपकरण में सूक्ष्म जीवों, पादपों, जंतु एवं मानव कोशिकाओं का उपयोग करते हुए कच्चे पदार्थ को जैव रूप में विशिष्ट उत्पाद बेस्ट एंजाइम आदि में बदला जाता है। यानी कि इसमें मानव कोशिकाओं, पादपों, जंतु ऊतकों आदि को संवर्धन माध्यम में रखा जाता है, फिर उनसे विशिष्ट उत्पाद प्राप्त किए जाते हैं, बेस्ट एंजाइम प्राप्त किए जाते हैं। बायोरिएक्टर वांछित उत्पाद पाने के लिए अनुकूलतम परिस्थितियां उपलब्ध कराता है। इस तरह से चित्र बनाएंगे और लिखेंगे बायोरिएक्टर सामान्यतः बेलनाकार संरचना वाले होते हैं। इनका आधार घुमावदार होने से इनमें अंतर्वस्तुओं के मिश्रण में सहायता मिलती है। क्योंकि आधार घुमावदार होता है इसलिए इसमें जो वस्तुएं तो उनका मिश्रण या मिश्रण करने में सहायता मिलती है। विलोडक बायोरिएक्टर में ऑक्सीजन उपलब्धता व उसके मिश्रण का काम करते हैं। अगले इंपॉर्टेंट टॉपिक पर आते हैं। फिर अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है रेड डाटा बुक। तो आईयूसीएन ने विलुप्तता के कगार पर खड़े जंतु और पादपों की एक सूची तैयार की है। इस सूची को रेड डाटा बुक कहा जाता है। इसमें लगभग अठारह हजार प्रजातियों के नाम हैं। तो कुल मिलाकर के जंतुओं और पादपों को इसमें रखा गया है। भारतीय सिंह, बाघ, गेंडा, काला हिरन, चार संकटग्रस्त स्तनिया हैं। रेड डाटा बुक तैयार करने का उद्देश्य संकटग्रस्त पादप तथा जंतु प्रजातियों को संरक्षण प्रदान करना और इनसे उत्पादों को व्यापार पर रोक लगाना है। अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है वाहित मल उपचार। वाहित मल क्या होता है? जो नगरों से बहकर आने वाला जल होता है, उस जल में जब घरेलू कूड़ा करकट मिल जाता है, मल मूत्र मिल जाता है, तो उसे ही वाहित मल कहा जाता है और इसे उपचारित करके प्रदूषण मुक्त किया जाता है। सीवेज को उपचारित करके ह्यूमस में बदलकर मृदा की उर्वरता में वृद्धि की जाती है। इसका उपचार कई चरणों में होता है, जैसे पहला है निस्यंदन या प्राथमिक उपचार। इसके अंतर्गत छोटे बड़े कणों को भौतिक क्रियाओं से अवसादन या निस्यंदन या प्लवन आदि द्वारा पृथक कर लिया जाता है। कुल मिलाकर के इसमें छन्ने के द्वारा छाना जाता है, ये कह लो। फिर इसके बाद दूसरे उपचार में सूक्ष्म जीवों का उपयोग किया जाता है। सूक्ष्म जीवों की सहायता से उसको सही किया जाता है। और फिर तीसरे उपचार में रासायनिक उपचार होता है, जिसमें कुछ रासायनिक तत्वों को मिलाकर उसको उपचारित किया जाता है। तो इस तरह से लिखेंगे। फिर अगला है एंजाइम चिकित्सा। तो इसे एंजाइम चिकित्सा लिख देंगे। क्लोनिंग संवाहक, तो डीएनए अणु जिसमें किसी पोषक कोशिका में गुणन करने की क्षमता होती है, जिसमें क्लोन किए जाने वाले विजातीय डीएनए खंड को जोड़ा जा सके, क्लोनिंग संवाहक कहलाते हैं। इस तरह से लिख देंगे, इसका महत्व बता देंगे। पहले चैप्टर का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है लघु बीजाणु जनन। तो देखिए, लघु बीजाणु मातृ कोशिका में लघु बीजाणुओं के बनने की क्रिया लघु बीजाणु जनन कहलाती है। जो लघु बीजाणु मातृ कोशिकाएं होती हैं, माइक्रोस्पोर मदर सेल्स होती हैं, उनमें लघु बीजाणुओं के बनने की क्रिया या माइक्रोस्पोर के बनने की क्रिया ही लघु बीजाणु जनन कहलाती है। ये तो हुई परिभाषा। अब तरुण पराग कोशों की कुछ अधः स्तरीय कोशिकाएं अन्य कोशिकाओं से भिन्न होती हैं, यानी कि जिनसे लघु बीजाणु जनन होता होना होता है उनकी कोशिकाएं कुछ अलग तरीके की होती हैं। इन्हें प्रपशु कोशिकाएं कहा जाता है, प्रपशु कोशिकाएं। और प्रत्येक प्रपशु कोशिकाएं परिणत विभाजन द्वारा एक बाहरी प्राथमिक भित्तीय कोशिका व आंतरिक प्राथमिक बीजाणु जनन कोशिका बनाती हैं। यानी बाहर की तरफ भित्ति कोशिका और अंदर की तरफ बीजाणु जनन कोशिका का निर्माण करती हैं। प्राथमिक भित्ति कोशिका से अंतःभित्ति, मध्य स्तर और टेपिटम का निर्माण होता है। और जो प्राथमिक भित्ति कोशिका होती है ये वाली, तो इससे अंतःभित्ति बनती है, मध्य स्तर बनता है और टेपिटम बनता है। टेपिटम की कोशिकाओं में बहुगुणित केंद्रक व कोशिका द्रव्य में यूबी संरचनाएं भी बनती हैं, जो टेपिटम की कोशिकाएं होती हैं। ये पराग कणों के परिवर्धन में सहायता करती हैं, पराग कणों के बढ़ने में सहायता करती हैं। प्राथमिक पुंबीजाणु जनन कोशिकाएं दो या तीन विभाजन कर बीजाणु या लघु बीजाणु मातृ कोशिकाओं का निर्माण करती हैं। प्रत्येक क्रियात्मक लघु बीजाणु जनन मातृ कोशिका अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा चार अगुणित लघु बीजाणु बनाती है। इस तरह से इतना लिख देंगे और, और वो लिखने के बाद में देखिए इस तरह से आप चित्र बना देंगे। और ये लॉन्ग क्वेश्चन के लिए भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ देख लीजिए इसका, इससे आपका लॉन्ग क्वेश्चन भी हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर और भी बढ़ जाएंगे छत्तीस से। तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है लघु बीजाणु जनन। इसका चित्र शॉर्ट ले सकते हैं आप फिर। तो आशा है आप सभी लोगों को पूरा वीडियो, पूरे टॉपिक अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे। समझ में आ गए हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। धन्यवाद।